नमस्कार दोस्तों, इंटरनेट के आने के बाद विश्व एक मोबाइल में सिमट गया है। इसने सूचना तंत्र को गति दी है, जिसके चलते वैश्वीकरण को एक नया आयाम मिला है। इंटरनेट की वजह से आज वैश्विक अर्थव्यवस्था छियालीस ट्रिलियन डॉलर के ऊपर पहुंच गई। इसके आने के बाद कई स्टार्टअप्स को आगे बढ़ने का मौका मिल रहा है। इंटरनेट ने बिजनेस, एजुकेशन, कम्युनिकेशन आदि विभिन्न क्षेत्रों में क्रांति ला दी है। इसी वजह से आज के दौर में डिजिटल युग की संज्ञा दी जा रही है। एक तरफ इंटरनेट के आने के बाद जहां विश्व को आगे बढ़ने का एक नया मौका मिला है, वहीं दूसरी तरफ इसका एक डरावना पहलू भी सामने निकल कर आया है, जिसका नाम है dark web. आज हम इसी के बारे में जानेंगे और इस बात का भी पता लगाएंगे आखिर dark web की शुरुआत कैसे हुई और क्यों हुई। dark web इंटरनेट का वह हिस्सा है जिसे सर्च इंजन का इंडेक्स नहीं किया जाता। विशेषज्ञों की माने तो इंटरनेट का जितना हिस्सा हम प्रयोग करते हैं वह केवल चार प्रतिशत है। इसे surface web के नाम से जाना जाता है। वहीं इंटरनेट का बाकी बचा हुआ छियानवे प्रतिशत हिस्सा dark web या dark web को असामान्य ढंग से एक्सेस नहीं कर सकते। इसके लिए आपको अपना I P C address बदलकर खास ब्राउजर का इस्तेमाल करना होगा। इसके अलावा वी पी एन और कई एनोमाइट्स टूल का इस्तेमाल करके dark web पर सर्फिंग करने के लिए करना होता है। dark web एक ऐसी गतिविधि होती है जिसके बारे में आप सोच नहीं सकते। यह एक मानव तस्करी, ड्रग स्मगलिंग, सरकारों के डिफेंस सीक्रेट को हैक करना, चाइल्ड ट्रैफिकिंग, हथियार की खरीदारी और ऐसे खतरनाक चीजों को अंजाम दिया जाता है जिसके बारे में कल्पना भी नहीं की जा सकती। dark web के मार्केट में साइनाइड जैसे जहर की बिक्री होती है। dark web पर कितनी वेबसाइट है और कौन लोग इन वेबसाइटों पर क्या करते हैं, उनका पता लगाना काफी मुश्किल है। dark web पर मौजूद डीलर्स आपको क्या बेचते हैं और कैसे बेचते हैं, इसके बारे में भी जानना काफी मुश्किल काम है। यहाँ पर भुगतान के लिए क्रिप्टो करेंसी का उपयोग किया जाता है जो कि ब्लॉकचेन के सिक्योरिटी पर वर्क करती है। इस कारण भुगतान कौन करता है और किसे कर रहा है इस बारे में भी नहीं जाना जा सकता। dark web पर मौजूद वेबसाइटों में डोमेन काफ़ी सिक्योर और इनक्रिप्टेड होते हैं। इसके एक्सटेंशन के पीछे डॉट कॉम या डॉट इन नहीं बल्कि डॉट ओनियन लगता है। इसकी शुरुआत नब्बे के दशक में अमेरिका ने की थी। अमेरिका सेना ने पूरे विश्व भर में मौजूद अपने एजेंट के साथ खुफिया जानकारी को शेयर करने के लिए dark web को बनाया था। हालांकि कम लोगों ने dark web पर होने से गुप्त सूचनाएं लीक हो सकती थी। इस कारण एनोमिटी बनाने के लिए उसने dark web को आम जनता के लिए भी जारी कर दिया। ज़्यादा यूजर्स के लिए यहाँ पर आने से गुप्त सूचनाओं का कोई पता नहीं लगाया सकता।
आपको भूल कर भी dark web को एक्सेस नहीं करना चाहिए। खुफिया एजेंसियों की निगाह हमेशा dark web पर बनी रहती है। इस पर विजिट करने के बाद आप क्या कर रहे हैं उसको ट्रैक किया जा सकता है। ऐसे में आप गिरफ्तार भी किए जा सकते हैं। dark web को एक्सेस करने पर आपके डिवाइस में मालवेयर अटैक हो सकता है। इसके अलावा कई तरह के वायरस भी आप में आ सकते हैं। इसलिए अगली बार कभी भी नेट पे जाएं तो dark web को कभी सर्च न करें और इसके से बहुत दूर रहने की कोशिश करें, क्योंकि ये एक बार अगर आप अपने फ़ोन में इंजेक्ट कर लेंगे तो आपके फ़ोन को ये पूरी तरह से करप्ट कर देगा। ऐसे ही नॉलेजफुल वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।